हेलो दोस्तों, यहाँ पर मैंने एक ट्रेड लिया था 210 में और 225 में सेल किया था। मेरे को प्रॉफिट बेशक ही हुआ है, लेकिन उसके बाद मार्केट जो है बहुत ही अच्छा खासा डाउन मोमेंट दिया, जिससे मेरे को अच्छा खासा प्रॉफिट हो सकता था, लेकिन मेरा प्रॉफिट नहीं हुआ। इसका वजह सिंपल है, मैं 225 में बेचने का वजह ये है कि जब मैं ख़रीदा तो सपोज यहाँ पर ज़ीरो है, यहाँ से जो है 400 के आसपास प्रॉफिट में गया है। उसके बाद फिर ये जो है नीचे आया, नीचे आने के बाद जो है ऑलमोस्ट सौ रुपये के आसपास माइनस हो गया था। सो उसके बाद फिर ऊपर तो आया है, लेकिन यहाँ पर जो है थोड़ी देर साइडवेज दे रहा था, तो इस लाइन पे जो है तो मैंने यहाँ पर एग्जिट कर लिया। तो एग्जिट करने के बाद जो है ये ऊपर चला गया, मेरे को हो गया तब FOMO. FOMO मतलब ये होता है fear of missing out, fear of missing out यानी कि मेरे को खोने का डर। अब देखिए, अगर मैं अभी तक यहाँ पर होल्ड किया रहता तो ऑलमोस्ट जो है 270-80 के आसपास गया था। सो मैं इसको रख देता तो मेरे को जो है ऑलमोस्ट हो रहा होता 2000 के आसपास शायद प्रॉफिट हो रहा होता। सो 2000 का प्रॉफिट होने वाला था जो मैंने ट्रेड लिया था, मेरे हिसाब से गया है, बेशक ही गया है, लेकिन मैंने पहले ही एग्जिट कर दिया है, तो मैं इसको क्लेम नहीं कर सकता कि मैंने सही सही ट्रेड लिया है। तो यहाँ पर अभी होल्ड किया होता तो मेरे को आसपास 2000 के आसपास प्रॉफिट हो रहा होता, लेकिन मैंने बहुत ही जल्दी निकल गया। वजह है FOMO, fear of missing out. मेरे को ये जो प्रॉफिट हुआ है इसको नुकसान में नहीं बदलना है, यही सोच के वजह से मैंने एग्जिट किया, लेकिन मेरा जो डिसीजन है एग्जिट करने का वो गलत साबित हुआ है। सो आप लोग भी ऐसा करते होंगे बेशक ही, जब भी कोई ट्रेड करता है तो लगता है कि यहाँ से नीचे आने का बहुत ज़्यादा चांसेस है, तो लॉस भी हो जाता है। कुछ कुछ टाइम अगर एग्जिट नहीं करते हैं तो यहाँ पर लॉस हो जाता है। देखिए मैंने यहाँ पर इसमें एग्जिट कर दिया, पर सपोज नीचे आ जाता तो मैं सोचता मेरा जो एग्जिट करने का डिसीजन था वो सही था, लेकिन यहाँ पर मेरे हिसाब से नहीं गया तो अभी जो है मैं रॉन्ग हो गया। हर किसी के साथ ये होता है मार्केट में। सो मैं कोई ऐसा नहीं हूँ कि मैं जो ट्रेड लेता हूँ वो सुपीरियर है, जो मैं ट्रेड लेता हूँ वो पूरा गलत हो जाता है, ऐसा नहीं होता है। सो कैलकुलेशन किस तरह कर रहे हो वो डिपेंड करता है। कैलकुलेशन पे डटे रहना पेशेंस के साथ वो ज़्यादा मैटर करता है पैसा बनाने के लिए। मैंने पेशेंस नहीं दिखाया, सो ओके कोई बात नहीं, मार्केट अभी खुला है, बहुत टाइम है, हम पैसा कमा लेंगे और भी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगा हमको। सो आई होप समझ गए FOMO मतलब क्या होता है, फियर ऑफ मिसिंग आउट, खोने का डर को इसको फियर ऑफ मिसिंग आउट कहते हैं।